Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. हम लोग कर रहे हैं राजस्थान का इतिहास और संस्कृति। लास्ट वीडियो हमने चैप्टर नंबर एट जो है स्टार्ट कर दिया था। 25 क्वेश्चन हमने किए थे राजस्थान के प्रमुख लोक नृत्य से संबंधित। तो चलिए उसी के आगे स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 26। संकरिया, सूरदास, बोटी, डोकरी, बीकाजी, डोला मारू आदि नाच किस नृत्य से संबंधित हैं? तो ये सभी नाच जो हैं यह भवाई नृत्य से संबंधित हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 27, रूप सिंह शेखावत, दयाराम और तारा शर्मा किस नृत्य के प्रसिद्ध कलाकार हैं? रूप सिंह शेखावत, दयाराम और तारा शर्मा किस नृत्य के प्रसिद्ध कलाकार हैं? तो ये हैं भवाई नृत्य के प्रसिद्ध कलाकार। याद रखिएगा, भवाई नृत्य के प्रसिद्ध कलाकार रूप सिंह शेखावत हैं, दयाराम हैं और तारा शर्मा हैं। तेरह ताली नृत्य किस जाति का लोकप्रिय नृत्य है? तेरह ताली नृत्य जो है वह किस जाति का लोकप्रिय नृत्य है? यह कामड़ जाति का प्रमुख लोक नृत्य है जो कि रामदेव जी को समर्पित है। तो यहाँ पर देखिए तेरह ताली नृत्य जो है वह किस जाति का है? कामड़ जाति का है। दूसरा क्वेश्चन बनता है किस देवता को, लोक देवता को समर्पित है? यह रामदेव जी को समर्पित है। मांगी बाई और लक्ष्मण दास किस नृत्य के प्रसिद्ध कलाकार हैं? तो मांगी बाई के बारे में तो आप जानते हैं, लेकिन लक्ष्मण दास के बारे में आप नहीं जानते होंगे शायद। तो मांगी बाई और लक्ष्मण दास दोनों ही प्रसिद्ध कलाकार हैं तेरह ताली नृत्य के। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन थर्टी, कालबेलिया नृत्य को यूनेस्को द्वारा अमूर्त विरासत सूची में कब शामिल किया गया? तो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा भी जा चुका है लास्ट ईयर, ठीक है। तो ये चीज आपको समझ में आई होगी कि इन बुक्स में से ही आपके सभी क्वेश्चन जो हैं वो पूछे गए थे। तो कालबेलिया नृत्य को यूनेस्को द्वारा अमूर्त विरासत सूची में कब शामिल किया गया? इसे 2010 में शामिल किया गया था। प्रसिद्ध नृत्यांगना गुलाबो ने किस नृत्य को देश विदेश में पहचान दिलाई? या प्रसिद्ध नृत्यांगना गुलाबो जो है वह किस नृत्य से संबंधित हैं? तो यह कालबेलिया नृत्य से संबंधित है। भीलों द्वारा किया जाने वाला नृत्य है। भीलों द्वारा किए जाने वाले नृत्य कौन से हैं? तो ये है नेजा नृत्य, रमणी नृत्य, युद्ध नृत्य, हाथी मना नृत्य और घूमरा नृत्य। ठीक है, तो ये क्या है? हाथी मना नृत्य है। नेजा, रमणी, युद्ध नृत्य, हाथी मना नृत्य और घूमरा भीलों द्वारा किए जाने वाले प्रमुख नृत्य हैं। गरसिया जनजाति द्वारा किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? तो गरसिया जनजाति वाले किए जाने वाले नृत्य जो है घूमर है, गोर है, जवारा, मोरिया, लूर, कूद, मांदल। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। गरासिया जनजाति द्वारा किए जाने वाले नृत्य घूमर, गौर, जवारा, मोरिया, लूर, कूद और मांदल। ठीक है, तो इसको बार बार आप बोलेंगे आपको याद हो जाएगा, घूमर, गौर, जवारा, मोरिया, लूर, कूद, मांदल। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन थर्टी फोर, कालबेलिया जनजाति द्वारा किए जाने वाले नृत्य कौन से हैं? कालबेलिया जनजाति द्वारा किए जाने वाले नृत्य हैं इंडोनी, पणिहारी, बांगड़िया और संकरिया। ठीक है, तो बिल्कुल ऑप्शन में एक आ जाएगा कि इंडोनी जो है वह किसका नृत्य है, किस जनजाति का नृत्य है, याद रखना है आपको कालबेलिया जनजाति का। इसी तरीके से पणिहारी, बांगड़िया और संकरिया ये चारों ही क्या हैं, कालबेलिया जनजाति द्वारा किए जाने वाले नृत्य हैं। बंजारों द्वारा किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? बंजारों द्वारा किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? तो ये नृत्य है मछली नृत्य। बंजारों द्वारा किया जाने वाला नृत्य है मछली नृत्य। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन थर्टी सिक्स, गुर्जरों द्वारा किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? गुर्जर द्वारा किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? तो यह है चरी नृत्य, झूमर नृत्य। तो चरी नृत्य वह होता है जिसमें कि सर के ऊपर बहुत सारे मटके रखकर नृत्य किया जाता है। ठीक है, तो यह किसका नृत्य है? गुर्जरों द्वारा किया जाने वाला नृत्य है। सहरिया जनजाति द्वारा किया जाने वाला लोक नृत्य कौन सा है? सहरिया जनजाति द्वारा किया जाने वाला लोक नृत्य कौन सा है? यह है शिकारी नृत्य। ठीक है, यह है शिकार नृत्य। ठीक है, कौन सा है? शिकार नृत्य। सहरिया जनजाति द्वारा किया जाने वाला प्रमुख लोक नृत्य है शिकार नृत्य। मावलिया नृत्य किस जनजाति का लोक नृत्य है? मावलिया नृत्य जो है वह किस जनजाति का लोक नृत्य है? तो यह कथौड़ी जनजाति का है। या इसी को थोड़ा अपोजिट पूछ लिया जाए कि कथौड़ी जनजाति का लोक नृत्य कौन सा है? मावलिया नृत्य। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन थर्टी नाइन, चक्री नृत्य, इसमें गोल गोल चक्री की तरह घूमती है, महिलाओं द्वारा किया जाता है। और धाकड़ नृत्य किस जनजाति द्वारा किए जाते हैं? तो चक्री और धाकड़ नृत्य यह कंजर जनजाति की महिलाओं द्वारा किए जाने वाला नृत्य है। कौन सा? चक्री और धाकड़ नृत्य। अगला देखिए क्वेश्चन फोर्टी, कुचामनी ख्याल के प्रवर्तक हैं। कुचामनी ख्याल के प्रवर्तक कौन है? तो लच्छी राम जो है वह कुचामनी ख्याल के प्रवर्तक हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन फोर्टी वन, कुचामनी ख्याल के प्रमुख खिलाड़ी कौन है? कुचामनी ख्याल के प्रमुख खिलाड़ी कौन है? तो यह है उगम राम। कुचामनी ख्याल के प्रमुख खिलाड़ी कौन है? उगम राम। नेक्स्ट देखिए फोर्टी टू क्वेश्चन, शेखावटी ख्याल के प्रमुख खिलाड़ी कौन है? शेखावटी ख्याल के प्रमुख खिलाड़ी कौन है? तो ये कौन है? ये है नानू राम। तो देखिए जो ख्याल हैं इससे संबंधित प्रश्न जो है वो REET के एग्जाम में नहीं आएँगे, लेकिन second grade, first grade, RAS यहाँ पर इनसे संबंधित प्रश्न जो है वो आते हैं। तो यदि आप ख्याल से संबंधित प्रश्न जो है नहीं याद करना चाहते हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन आप किसी और कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो तो जरूर आपको ये याद करने चाहिए। तो शेखावटी ख्याल के प्रमुख खिलाड़ी हैं नानू राम।
क्वेश्चन 43, किस ख्याल नाट्य शैली में नए प्रयोगों की अत्यधिक संभावनाएं हैं? किस ख्याल नाट्य शैली में नए प्रयोगों की अत्यधिक संभावनाएं हैं? तो ये है जयपुरी ख्याल। हैला ख्याल में किस वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है? हैला ख्याल में किस वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो किया जाता है नौबत वाद्य यंत्र का। हैला ख्याल में नौबत वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 45, कौन सा ख्याल करौली, सवाई माधोपुर, धौलपुर, भरतपुर और दौसा का प्रसिद्ध लोकनाट्य है? तो करौली, सवाई माधोपुर, धौलपुर, भरतपुर और दौसा यहाँ का प्रसिद्ध लोकनाट्य। अब लोकनाट्य से संबंधित प्रश्न आ गए हैं। ये क्या है? कन्हैया ख्याल। ठीक है, तो ये क्या है? ये लोकनाट्य है कन्हैया ख्याल। यह कहाँ का है? करौली का, सवाई माधोपुर का, धौलपुर का, भरतपुर का और दौसा का। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 46, कौन सा लोकनाट्य जो शिव और भस्मासुर की कथा पर आधारित है? तो शिव और भस्मासुर की कथा पर आधारित लोकनाट्य है गवरी। ठीक है, याद रखना गवरी जो है लोकनाट्य वह शिव और भस्मासुर की कथा पर आधारित है। गवरी लोकनाट्य किस क्षेत्र से संबंधित है? गवरी लोकनाट्य जो है वह मेवाड़ क्षेत्र से संबंधित है। मेवाड़ क्षेत्र का प्रमुख लोकनाट्य कौन सा है? गवरी लोकनाट्य। क्वेश्चन नंबर 48, गवरी कितने महीने तक खेली जाती है? गवरी जो है वह कितने महीने तक खेली जाती है? तो यह खेली जाती है सवा महीना तक। ठीक है, सवा महीना तक गवरी जो है वह खेली जाती है। नेक्स्ट देखिए 49, गवरी नाट्य में कौन सा पात्र लोक भाषा में कविता पाठ करता है? गवरी नाट्य में कौन सा पात्र लोक भाषा में कविता पाठ करता है? तो वह है झामटिया। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 50, जैसलमेर, फलौदी, बीकानेर में आयोजित होने वाला प्रसिद्ध लोक नाट्य है। जैसलमेर, फलौदी, बीकानेर यहाँ पर आयोजित होने वाला प्रसिद्ध लोक नाट्य जो है वह कौन सा है? रम्मत। रम्मत के किस कलाकार ने श्री कृष्ण कंपनी के नाम से रम्मत का अखाड़ा प्रारंभ किया? रम्मत का वो कौन सा कलाकार जिन्होंने श्री कृष्ण कंपनी के नाम से रम्मत का अखाड़ा प्रारंभ किया? तो वह है तेज कवि। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 52, तेज कवि ने स्वतंत्र बावनी की रचना कर किसे भेंट की? किसे इन्होंने भेंट दिया? तेज कवि ने स्वतंत्र बावनी की रचना करके इसे भेंट दिया महात्मा गांधी जी को। ठीक है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है लाइन। तेज कवि ने स्वतंत्र बावनी की रचना करके महात्मा गांधी को भेंट किया था। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 53 है, जयपुर का प्रसिद्ध लोक नाट्य है। इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा, जयपुर का प्रसिद्ध लोक नाट्य कौन सा है? तो प्रसिद्ध लोक नाट्य है तमाशा। ठीक है, आपको याद रखना है तमाशा जो है वो एक लोक नाट्य है, कहाँ का? जयपुर का।
फूलजी भट्ट, गोपी कृष्ण भट्ट और वासुदेव भट्ट किसे लोकनाट्य के, किस लोकनाट्य के प्रसिद्ध कलाकार हैं? तो ये सभी जो हैं वह तमाशा, जो कि एक लोकनाट्य है जयपुर का प्रसिद्ध, इसके प्रमुख कलाकार हैं। कौन है? फूलजी भट्ट हैं, गोपी कृष्ण हैं और वासुदेव भट्ट हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 55, धौलपुर, करौली, अलवर, गंगापुर, भरतपुर का प्रसिद्ध लोकनाट्य है। धौलपुर, करौली, अलवर, गंगापुर और भरतपुर का प्रसिद्ध लोकनाट्य है, तो वो कौन सा है? नौटंकी। टोंक की प्रसिद्ध नाट्य कला है, तो ये क्वेश्चन जो है वो आपके rpsc ने ही किसी एग्जाम में पूछा था। टोंक की प्रसिद्ध नाट्य कला जो है वह है चार बेंत। याद रखना है, चार बेंत जो है वह टोंक की प्रसिद्ध नाट्य कला है। तो यहाँ तक आपके क्वेश्चन जो हैं वो 56 कंप्लीट होते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.